आज मोटो 32 लॉन्च हुआ 13,000 प्राइस है four G B RAM sixty four G B internal मिल रहा है सिक्स एटी स्नैपड्रैगन प्रोसेसर मिल रहा है सिक्स पॉइंट फाइव इंच का 90 हर्ट्ज को सपोर्ट करने वाला एलसीडी डिस्प्ले मिल रहा है। वर्थ है कि नहीं है? थर्टीन थाउज़ेंड में ये वर्थ इसलिए नहीं है बिकॉज़ आपको इसका जो कंपटीशन है वो मिल रहा है मोटो जी फोर्टी फ्यूजन। तो आपको मोटो जी फोर्टी फ्यूजन क्यों कंसीडर करना चाहिए जबकि वो तो पुराना फोन है मोटो g32 के मुकाबले। तो सबसे पहले हम बात करते हैं प्राइस पॉइंट पे। येस, पाँच सौ रुपये महंगा है, थर्टीन थाउजेंड की जगह पे thirteen thousand five hundred rupees में आपको six G B RAM, one twenty G B storage मिल रहा है, मतलब बेटर रैम बेटर स्टोरेज। और अगर मैं प्रोसेसर की बात करूं सेवन थर्टी टू जी, तो ये प्रोसेसर आराम से सिक्स एटी को कम्पीट करता है। इनफैक्ट गेमिंग वगैरह में ज़्यादा अच्छी परफॉर्मेंस दे देगा, इवन दो ये एक साल पुराना प्रोसेसर है। एंड आपको डिस्प्ले बड़ा मिलता है। चलो बड़े डिस्प्ले की इतनी बड़ी खासियत नहीं है, 6.8 इंच का है as compare to Moto G thirty two में आपको 6.5 इंच मिलता है, बट आपको डिस्प्ले बेटर मिल रहा है, 120 हर्ट्ज का सपोर्ट मिलता है एच डी आर टेन के साथ। अगर moto G thirty two AMOLED display में आता तो एक अलग बात होती थी, बट एलसीडी में आ रहा है, 90 हर्ट्ज में आ रहा है, उससे आपको बेहतर display Moto G forty fusion में देखने के लिए मिल जाता है। देन आपको बैटरी लाइफ सिक्स थाउजेंड एम एच मिल रही है इंस्टेड ऑफ फाइव थाउजेंड। अब कैमरे की बात करें तो मोटो जी फोर्टी फ्यूजन का ट्राइड एंड टेस्टेड कैमरा है, 64 मेगापिक्सल का प्राइमरी कैमरा आता है, पिक्सल गेम नहीं है, स्टिल एक बहुत ही अच्छा कैमरा है फ्रंट में भी एंड बैक में भी। जी हाँ, इसका सेल्फी कैमरा भी मोटो g32 से बेहतर रहेगा। अगर आप मोटोरोला का कोई भी फोन यूज कर रहे हैं तो जो प्री इंस्टॉल्ड एप्लीकेशन है ना उस पर रिलाई मत कीजिए, आप जी कैम डाउनलोड कीजिए। अगर मुझे लिंक मिलती है तो मैं नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगा। साइड बाय साइड इन फोन की लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन में मिलेगी। अब आपको मोटो जी फोर्टी फ्यूजन में क्या क्या चीज़ें नहीं मिल रही है, पहली बात तो मोटो g32 में आपको थ्री इयर्स का सिक्योरिटी अपडेट्स मिलेगा एंड एंड्रॉइड थर्टीन हंड्रेड परसेंट मिलेगा, जबकि मोटो जी फोर्टी फ्यूजन में आपको हो सकता है कि इन द बॉक्स एंड्रॉइड 11 मिले एंड जब आप सेटअप वगैरह कर रहे होंगे तो उसमें आपको एंड्रॉइड 12 का भी अपडेट मिल जाएगा। येस, जुलाई में लॉन्च हुआ है, आपके फ़ोन में भी आपको देखने के लिए मिल जाएगा, बट एंड्रॉइड 13 का आपको अपडेट शायद ना मिले मोटो जी फोर्टी फ्यूजन में। एंड थ्री ईयर का सिक्योरिटी अपडेट भी नहीं मिलेगा बिकॉज एक साल पुराना है तो हो सकता है आने वाले दो साल आपको सिक्योरिटी अपडेट्स मिले। देन स्टीरियो स्पीकर नहीं है मोटो जी फोर्टी फ्यूजन में, सिक्स थाउजेंड एम एच की बैटरी तो है बट ट्वेंटी वॉट का चार्जर मिल रहा है, थर्टी थ्री वॉट का नहीं मिल रहा है। एंड देन एक साल पुराना है मोटो जी फोर्टी फ्यूजन, तो भी आपको मोटो g32 की जगह पे मोटो जी फोर्टी फ्यूजन के लिए जाना चाहिए। इसमें आपको ज़्यादा लंबे टाइम तक सिक्योरिटी अपडेट नहीं मिलेगा, हो सकता है एंड्रॉइड 13 ना देखने के लिए मिले। स्टिल आने वाले फ्यूचर में आपको 5G फ़ोन लेना ही पड़ेगा बिकॉज अगस्त मंथ में जियो एंड एयरटेल दोनों 5G लॉन्च कर रहे हैं एंड नेक्स्ट ईयर तक फुल फ्लैश 5G जो है हर जगह आ जाएगा। तो या तो आप अभी 5G फ़ोन परचेस कीजिए या फिर अगर आप मोटो g32 को कंसिडर ही कर रहे हैं ना तो उसकी जगह पे मोटो जी फोर्टी फ्यूजन को कंसिडर कीजिए। चॉइस आपकी, आपको चूज करना है। मुझे पर्सनली इन दोनों फोन में से कोई लेना होता तो मैं मोटो जी फोर्टी फ्यूजन लेता, या फिर पंद्रह हज़ार के अंदर कोई फोन लेना होता तो मैं पक्का 5G फ़ोन ही प्लान करता था डायमेंसिटी प्रोसेसर के साथ में। होप कि ये वीडियो आपके काम आए। अगर काम आती है तो लाइक तो मेरा बनता ही है, अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ शेयर कीजिए। नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स जरूर चेकआउट कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Take care, bye.